नमस्कार दोस्तों नमेह शिवाय जीवन जोती चैनल में आप सभी का हारदिक स्वागत करती हूँ मेरे सभी भाई बहनों को मंगला गौरी व्रत की हारदिक शुब कामना है। सदा सरवदा बनी रहे। उसकी पतनी हमेशा दुखी रहते थे। साहुकार और उसकी पतनी हमेशा भगवान भोले नात जी की पुजा अर्चना किया करते थे। समय व्यतीत हो रहा था भगवान भोले नात जी की कृपा से साहुकार की पतनी गर्भवती हुई। और उसने एक पुत्र को जन्म दिया। पुत्र के जन्म के बाद भगवान भोले नात जी साहुकार के स्वपन में आये। और बोले कि तुम्हारा पुत्र अलपायू है यह केवल 16 वर्ष की आयू तक ही जीवित रहेगा। सर्प के काटने से तुम्हारे पुत्र की मृत्यू हो जाएगी। लेकिन यदि कोई भी ऐसी कन्या हो जिसने मंगला गौरी का व्रत किया हो ऐसी कन्या से यदि तुम्हारे पुत्र का विवा होगा तो तुम्हारा पुत्र दिरगायू होगा। और वह कन्या कभी भी विध्वा नहीं होगी। यह बात सुनकर साहुकार को थोड़ी तसल्ली हुई और उसने मनही मन भगवान भोले नाजी को धन्यवाद दिया एक दिन वह साहुकार अपने ब्यापार के कारे हेतु कहीं जा रहा था रास्ते में ठकान के कारण वह एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए बैठ गया पास ही एक तालाब था वहाँ पर दो कन्याएं थोड़ी देर बाद वस्त्र धोने के लिए आई और आपस में बाते करने लगी, एक कन्या का नाम कमला था और एक कन्या का नाम मंगला था, कमला और मंगला आपस में बाते कर रही थी, कमला ने कहा कि मैं माता मंगला गौरी का व्रत पांच वर्सों से करती आ रही हूं, तुभी यह व्रत शुरू कर दे, तुझे भी सुयोग वरकी प्राप्ती होगी यह ब्रत बहुत ही उत्तम है और माता मंगला गोरी की कृपा हम पर सदा बनी रहती है माता मंगला गोरी जी हमें धन धाने सुक समपत्ती प्रदान करती है दूसरी कन्या ने कहा हा कमला मुझे भी यह व्रत करने का मन हो रहा है और मैं भी सावन माज से मंगला गौरी का व्रत धारण करूंगी यह सारी बाते साहुकार पेड के नीचे बैठे बैठे सुन रहा था उसने सोचा कि यह भग्वान भोले नाज जी की लिला है जो हमें ऐसी कन्या से उन्होंने मिलवा दिया जो मंगला गौरी का व्रत करती है और भग्वान भोले नाज जी ने कहा था कि तुम्हारे पुतर का विवाह यदि ऐसी कन्या से होगा, तभी तुम्हारा पुत्र देरगायू होगा। उसने यह बात अपने मन में बैठा ली कि मैं अपने पुत्र का विवाह इसी कन्या से करूंगा। कुछ देर बाद वह उस कन्या के पास गया और बोला बेटी तुम कहा रहती हो तुम अपने घर का पता बतलाओ उस कन्या ने बताया कि मैं पास के गाओं में ही रहती हूँ यह सुनकर साहुकार अपने घर को चला गया अगले दिन वह साहुकार उस कन्या के घर गया उसके माता पिता से अपने पुत्र के लिए उसका हाथ मांगा। बोला कि आप अपनी कन्या का विवाह मेरे पुत्र के साथ कर दें। बिश tickets कोुए नहीं चाहिए। आपके वल अपनी कण्या का विवाह मेरे पुत्र के साथ कर दें। कण्या के माता-पिता घर पर स्वेम आय हुए रिष्टे को जानकर बहुत ही प्रसन हुए और साहुकार के पुत्र के साथ बड़े धूम धाम से उस कण्या का विवाह संपन्न हो गया। कमला ससुराल में आने के बाद भी माता मंगला गौरी का व्रत उसी प्रकार से धारड करती रही और अपने पती के कल्यार की कामना करती रही जब उसके पती की आयो 16 वर्स की पूर हो गई तब एक दिन माता गौरी जी कमला के सपने में आई और बोली कि हे कमला तुम्हारा पती केवल 16 वर्स की आयो तक ही जीवित रहेगा और सर्प के काटने से इसकी मृत्यू हो जाएगी लेकिन तुम बिलकुल भी चिंता मत करना मे जर्प आएगा और उस दूध को पी लेगा और मटके में चला जाएगा उसके बाद उस मटके को तुम किसी कपड़े से उसके मुख को बाध देना और उस मटके को ले जाकर जंगल में छोड़ आना ऐसा करने से तुम्हारा पती बच जाएगा और वह दिरगायू होगा सार अपने पूरे परिवार को बताई सभी परिवार आश्चर में पड़ गए और माता मंगला गवरी जी के चरडों में गिर पड़े सभी परिवार माता मंगला गवरी जी का धन्यवाद किये और पंडित जी को गुला कर धूम धाम से माता मंगला गवरी के ब्रत का उध्यापन कमला ने किया ब्रामडों को भोजन कराया, ब्रामडों को बस्त्र उपहार आज देकर विदा किया अपने घर में यग्य करवाया और माता मंगला गवरी जी से प्रार्थना की कि है माता रानी जिस प्रकार से आपने मेरे पती की रक्षा की है उसी प्रकार जो भी सुहागे निस्त्रियां इस ब्रत को धारण करें, उनके पती की आप रख्चा करना तो इस प्रकार से माता मंगला गौरी जी हर प्रकार से सुख सम्रिद्धी और हमारे जीवन की रख्चा करती है बैवाहिक जीवन में आ रही अर्चनों को दूर करती है बोलिय श्री माता मंगला गौरी जी की जै बाबा भुले नाथ जी की जै भगवान गडेश जी की जै दोस्तों कथा समाप्त होती है आईए हम सम मिलकर माता मंगला गौरी जी की आरती करते हैं जै मंगला गोरी माता मैया जै मंगला गोरी माता ब्रम्ह सनातन देवी शुभ फल की दाता जै मंगला गोरी माता अरी कुल पद्म निवासिनी जै सेवक त्राता जग जीमन जग दंबा हरी हर गुड़ गाता जै मंगला गोरी माता सिंग को वाहन साजे कुंडल है साथा देव बधु जहां कावत नित्य करतता था जै मंगला गोरी माता सत्युबशिल अति सुन्दर नाम सती कहलाता है मांचल घर जननी सखियन रंग राता जै मंगला गोरी माता सुन्दने सुन्दर जारे हे मांचल स्याता सहस गुजातन धरी के चक्रली ओहा था ओम जै मंगला गोरी माता श्रिष्टी रूप तुही जननी शिव संग रंग राता नंदी भिंगी भिन लाही सारा मद माता जै मंगला गोरी माता देमन अरज करत हम मन चित को लाता गावत दे दे ताली मन में रंग राता जै मंगला गोरी माता मंगला गोरी मया जी की आरती जो कोई नित गाता सुख संपति घर आवे सब सुख वह पाता जै मंगला गोरी माता मैया जै मंगला गोरी माता सर्व मंगल मांगले शिवे सर्वात साधिके शर्णे त्रयंब के गोरी नारा यडी नमूस्तुते जै माता दी